Hi guys welcome back to my channel. So यार बहुत लोग कमेंट किए थे कि जो तुम्हारा गूगल एक्सेस बार जो था, जो गूगल keyboard की तरफ से जो एक्सेस बार जो मिल रहा था, जैसे कि मैं यहाँ पर दिखा रहा था कि मैं अभी जो लेट्स ये जो इमोजीज आ रहा है, ओके, ये वाला बहुत सारे डिवाइसेस में आपका काम नहीं कर रहा है, वेदर आपका पोको है, रियलमी है या शाओमी के डिवाइसेस हैं या वैरायटीज़ ऑफ स्मार्टफोन है। यार कितने स्मार्टफोन बोलो, इतना सारा कमेंट्स आए हैं कि काम नहीं करता ये वाला gboard काम नहीं कर रहा है। यार मैं इसके ऊपर दो वीडियो बनाया हूँ ऐसे, मतलब मेरे आसपास में जितना भी मैं स्मार्टफोन के ऊपर ट्राई किया हूँ सब पर ये वाला काम कर रहा था। एंड फिलहाल जिसका काम नहीं कर रहा था, जैसे कि मैं पोको एम थ्री डिवाइस में जब मैं ये वाला ऑप्शन ऑन कर रहा था तो मुझे ये वाला feature नहीं दिख रहा था, तो मैं सोचा हाँ सच में ये वाला प्रॉब्लम हो रहा था। फिर मैं क्या किया, फ़ोन को रिबूट किया, रिबूट करके फिर उसे अनइंस्टॉल कर दिया था जो हमारा gboard था। gboard आप जानते ही हो, gboard फिर भी मैं एक बार दिखा देता हूँ gboard. सो हमारा जो gboard था, तो gboard में नॉर्मली वो पोको में जब मेरा काम नहीं किया तो मैं उसे अनइंस्टॉल कर दिया था। तो अनइंस्टॉल करने के बाद फिर से मैं यहाँ पर आकर इंस्टॉल किया। एंड एक बात चीज़ हमेशा ये ध्यान में रखना, अगर आपका नहीं दिखा रहा है तो आपको अपडेट ज़रूरी है, क्योंकि सभी का फ़ोन क्या है, सभी का वो हम लोग का पूरा अपडेटेड वर्जन नहीं है, एंड्रॉयड टेन पाई नहीं है, किसका पुराना फ़ोन भी है, कुछ नए नए फ़ोन में भी ये दिक्कत आ रहा है। कुछ कमेंट्स आए थे मुझे, जैसे कि वन प्लस की तरफ से वन प्लस नॉर्ड है भैया, नया फ़ोन है, फिर भी gboard का ये वाला feature जो है, ये इमोजी वाला सेक्शन का जो है वो वाला काम नहीं कर रहा है, यहाँ पर हमारा इमोजीज नहीं दिखा रहा है, इमोजी बारी वाला नहीं आ रहा है। तो यार इस तरह का मैं भी कई बार, मतलब आप बिलीव नहीं करोगे कि gboard वालों को मैं मेल भी किया था कि क्यों ऐसे हो रहा है, कुछ डिवाइसेस में काम कर रहा है, कुछ डिवाइसेस में काम नहीं कर रहे हैं, ऐसे तरह तरह का आप भी यहाँ पर कमेंट्स करते हो कि भैया काम नहीं कर रहा है, भैया काम नहीं कर रहा है। कुछ ऐसे भी कमेंट्स आते हैं कि हाँ उनका हो गया बोलते हैं। तो देखो, अगर मेरा जैसे पोको एम थ्री में नहीं हुआ था, क्योंकि पार्ट टू में मैं बोला था कि आ, जैसे कि फ़ोन को पहले तो अनइंस्टॉल कर दो, अनइंस्टॉल मतलब पूरा डिलीट ही कर दो, वो जो gboard है उसे पूरा रिमूव कर दो, अनइंस्टॉल कर दो। अनइंस्टॉल करने के बाद उसे फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लो, स्विच ऑन करने के बाद फिर से gboard को इंस्टॉल करो तो लगभग आ जाएगा। तो देखता हूँ मैं, मेरा जो फ़ोन में जो फीचर्स है वो एक्चुअली मैं आपको बताता हूँ कि देखो कोई भी feature हो, अगर आप gboard का feature कुछ भी Enable करना चाहते हो उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, आपका फ़ोन बंद करके ऑन करना, भाई रीबूट करना ज़रूरी है। रीबूट नहीं करोगे तो काम नहीं बनने वाला, क्योंकि आपका फ़ोन एक ऑटोमेटिकली स्पेसिफाइड प्रोग्राम में चलते रहता है तो बीच में आप उसका चेंजेस नहीं ला सकते हो। तो अगर आपको जी बोर्ड में चेंजेस लाना ही है मतलब ये नॉर्मल बेसिक चीज़ें है कि वो बीच से स्टार्ट होने वाला चीज़ नहीं है। अगर आप कई बार थीम्स भी यूज़ करते हो ना भाई, देखना फ़ोन बंद होके ऑन होता है। क्योंकि बंद हो के जब ऑन करोगे तो फ़ोन जो स्पेसिफाइड प्रोग्राम था वो पूरा चेंज हो जाएगा, वो पूरा नई तरीके से पूरा स्टार्टिंग से काम करना शुरू करेगा। ओके सो इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ रिबूट करो यार, रिबूट करो। मतलब ऐसे नहीं कि वो रिबूट करने से आ जाए, ऐसे नहीं। रिबूट करने से क्या होता है, जो भी कैशे वैशे रहता है क्लियर हो जाते हैं, तो फ़ोन का कोई भी feature काम करने का संभव बहुत ही ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बढ़ जाता है। ओके तो रिबूट कर लेना है। बार बार मैं बोलता हूँ रिबूट थोड़ा करो यार। तो फिर मैं आज आपको दिखा देता हूँ मेरा बेसिक जो सेटिंग्स है, मेरा वो सेटिंग्स मेरा फ़ोन में मैं दिखा देता हूँ। अगर आप पहली बात तो यार जी बोर्ड को अनइंस्टॉल, पहले फ़ोन को रिबूट, भाई सबसे पहली बात फ़ोन को रिबूट करना है। रिबूट करने के बाद एक चीज़ कर दो कि हम लोग का रिबूट करने के बाद, चलो मैं आपको उसे अनइंस्टॉल कर दो ऐप को, जी बोर्ड ऐप को अनइंस्टॉल कर दो। अनइंस्टॉल करने के बाद फिर से इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद कहाँ पर क्या करना है मैं वो चीज़ आपको बता देता हूँ। यार वीडियो भी लंबा होते होते जा रहा है, मुझे ऐसे भी मैं हर वक्त सोचता हूँ कि मेरे सबर को छोटे वीडियोज़ में मैं पूरा डिटेल ही उन्हें बारीकी से बता दूँ, फिर भी चलो चार मिनट आसपास हो चुका है। चलो आ, फिर आ जाओ यार, मेरा तो Xiaomi डिवाइसेस है, आपका कौन सा है देखो। ऐसे नहीं कि आपका वीवो में नहीं होगा या पोको में नहीं होगा या रियलमी में नहीं होगा, अरे यार हर एक डिवाइस में होता है यार, हर एक डिवाइसेस में। इवन कि मैं अपना जैसे वो पोको में काम नहीं कर रहा था, बोला था ना कि मैं अपना पहले रिबूट किया, रिबूट करने के बाद अनइंस्टॉल किया, इंस्टॉल किया, फिर उसे सेटिंग्स थोड़ा चेंज किया, हो गया था, मेरे वाला में आ गया था। तो कुछ करते हैं, बहुत लोग कमेंट करते हैं मेरा वीवो में काम नहीं कर रहा है, मेरे ये में कमेंट नहीं कर रहा है। अभी भी जस्ट एक कमेंट्स आया था, मैं देख रहा था, तो सोचा देखो अभी मेरा जो सेटिंग्स है मैं मेरा सेटिंग्स ही दिखा देता हूँ, फिर उस हिसाब से आप सेट कर लो। तो देखो मैं तो आ गया यहाँ पर, मैं बताया भी नहीं आपको। एडिशनल सेटिंग पे आ जाओ, सेटिंग्स खोलो, सेटिंग्स खोल के यहाँ पर आपको रहेगा एडिशनल सेटिंग, आ जाओ। एडिशनल सेटिंग में देखो यहाँ पर ना आता है लैंग्वेज इनपुट का एक ऑप्शन है। ओके, तो आपका भाषा ही चेंज वेंज करने का यहाँ पर आपको एक feature मिल जाता है। तो लैंग्वेज इनपुट पर क्लिक कर दो। तो फर्स्ट जो लैंग्वेज है, अगर आपका इंग्लिश ऑस्ट्रेलिया है या कुछ है तो आप इंग्लिश इंडिया कर दो, इंडिया का हमें इंग्लिश भाषा चाहिए, so that we can be much more comfortable with that. So after that current keyboard जो नीचे है यहाँ पर, क्योंकि फ़ोन के साथ बहुत सारे कीबोर्ड्स चले आते हैं, जैसे वो स्विफ्ट keyboard एक रहता है, Xiaomi का डिवाइस खरीदते हो तो की keyboard रहता है, की की keyboard keyboard <laughs> यार क्या बोलूँ, नाम लेने में दिक्कत हो जाता है। सो, यहाँ पर करंट keyboard में जी बोर्ड कर दो, ये मेरा सेटिंग्स में दिखा दे रहा हूँ।
आ, और क्या बताऊँ, फिर भी अगर नहीं होगा तो और क्या बोलें। तो पहले मेरा फ़ोन में जितना बेसिक सेटिंग्स है उतना सेटिंग्स तो देख लो कि करंट keyboard अगर आपका गूगल वॉइस टाइपिंग है तो जी बोर्ड कर दो। मैनेज keyboard, मैनेज keyboard में आपको यहाँ पर जी बोर्ड को एक्टिव करना है, किकी keyboard बोल के रहेगा जो शाओमी का, उसे बंद कर देना, टोटली ऑफ। देख रहे हो ना नीचे पूरा ऑफ आ रहा है, पूरा ऑफ कर दो। गूगल वॉइस टाइपिंग ऑन कर दो, जी बोर्ड का ऑप्शन ऑन कर दो एंड uh, इसका फिर सेटिंग्स में इधर आ जाता है, फिर मैं आपको बताऊंगा धीरे धीरे। इतना पहले कर लो, गूगल वॉइस टाइपिंग को ऑन करो, जी बोर्ड को ऑन कर लिए। इतना ऑन करने के बाद आपको स्पेल चेकर में भी ऑन करके यहाँ पर भी सब सही है, हाँ चलो सही है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी एक कहीं पर मैं जी बोर्ड देखा था, चलो ये वाला भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो फिर यहीं पर चले आओ यार दोस्तों, आ, क्या बोलते हैं हम लोग का मैनेज कीबोर्ड्स पर आ जाओ। मैनेज keyboard पर आने के बाद जो जी बोर्ड का सेटिंग है ना, यहीं पर आ जाओ। यहाँ पर प्रीफरेंस, प्रीफरेंस में आके इमोजी फास्ट एक्सेस रो ये वाला करके फिर एक काम करो भाई, मैं सही बता रहा हूँ, ये वाला ये feature को ऑन कर दिए। ऑन करने के बाद तुरंत फेसबुक में जाके ऐसे मत ढूंढो कि कहाँ गया, मैं फिर मेरा ये ऑप्शन आ गया होगा, नहीं ऐसे मत ढूंढो भाई, प्लीज़ थोड़ा सुनो। ये वाला ऑप्शन ऑन करने के बाद फिर से और एक बार फ़ोन को रिबूट कर दो प्लीज़, आपका काम करेगा यार। मतलब हर एक डिवाइस में काम कर लेता है यार, मतलब मोस्ट थिंग इज रिबूट एक बहुत ही बड़ा यहाँ पर रोल प्ले करता है। तो फर्स्ट इमोजी एक्सेस बार को एक्टिवेट कर लिए तो अगर आपका आ गया तो सही है, बट जाके ढूंढो मत आ गया है कि नहीं, फ़ोन को यहीं पर पकड़ के रिबूट कर दो। तो लगभग मतलब मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोलूँगा, मतलब लगभग चांसेस है कि आ जाएगा यार, क्योंकि मेरे में दिखा रहा है, इवन जो मेरा पोको डिवाइस था उसमें भी ये वाला चीज़ दिखाया। मतलब मेरे कम्युनिटी के आसपास जितने भी मैं डिवाइस को हैंडल किया हूँ ना पर्सनली, तो सबका ये एक्टिव, ये जो ऑप्शन है, feature है, एक्टिव हुआ है यार। सो, अगर फिर भी कोई दिक्कत है तो कमेंट करो यार, फिर देखते हैं आपका सिंगल सिंगल प्रॉब्लम को मैं सॉल्व करने का कोशिश करूँगा, जैसे आपका डिवाइस में पूरा दिखा है। एंड चैनल को Subscribe करो यार, क्योंकि आप ही का चैनल है, आपका हर एक चीज़ को हम सॉल्व करते हैं। तो थाउजेंड्स ऑफ कमेंट्स है यार, मैं कमेंट्स का भी दिखा दूंगा आपको। ओके।